वेल्कम बेक टू कपिल फिजिक्स क्लासेज बच्चो आज की इस वीडियो में हम क्लास 11 के लिए एक न्यू टॉपिक स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है ग्रेविटेशनल फिल्ड आये स्टार्ट करते हैं मान लीजिये ये है मेरे पासमेक बॉड़ी जिसका अपना मास है कैपिटल एम तो बच्चो हर एक बॉड़ी के सराउंडिंग में अपना एक सर्टेन स्पेस होता है एक छोटा सा रीजन होता है और इस रीजन की एक खास बा मास है स्मॉल एम यह दूसरी बॉड़ी जब तक पहली बॉड़ी के इस फिल्ड से बाहर होती है तो यह जो बॉड़ी है जिसका मास कैपिटल एम है इसके उपर कोई भी ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं लगा पाती लेकिन जैसे ही यह दूसरी बॉड़ी इस फिल्ड के अं जब तक यह दूसरी बॉड़ी इस फिल्ड के बाहर है तो उसके उपर कोई भी ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं लगता लेकिन जैसे ही यह बॉड़ी इस इस पेस के अंदर जस्ट एंटर करती है तो पहली बॉड़ी पहली बॉड़ी इस बॉड़ी के उपर ग्रेविटेश एक ऐसा रीजन जिसमें यदि हम किसी दूसरी बॉड़ी की जस्ट एंट्री कराएं और वो बॉड़ी तुरंत एक ग्रेविटेशनल फोर्स फील करने लगें तो ऐसे रीजन को ऐसे इस पेस को बोला जाता है बच्चो ग्रेविटेशनल फील्ड बच्चो अब हमारा नेक्स पास में बॉड़ी जिसका अपना मास है कैपिटल एम क्यूंकि हर एक बॉड़ी के चारो तरफ उसका अपना सर्टेन ग्रेविटेशनल फील्ड भी होता है तो मैंने मान लिया कि यह है इस बॉड़ी का अपना ग्रेविटेशनल फील्ड अब मैंने माना कि इस बॉड़ी के gravitational field से बहुत ज़्यादा distance पर बोले तो लगभग infinity पर यहां रखी है बेटा एक test mass body क्या रखी है बेटा एक test mass body जब तक यह test mass body इस body के comparison में infinity पर रहेगी तो इस body के उपर कोई भी gravitational force नहीं लगेगा लेकिन मैंने अब क्या काम किया इस test mass body को infinity से उठाकर पहली body के gravitational field में यहां लाकर के place किया तो जैसे ही हम इस test mass body को infinity से उठाकर यहां place करेंगे तो पहली body तुरंथ इसके उपर एक gravitational force लगा करकर attract करेगी क्या करेगी बच्चो अट्रेक्ट करेगी तो होता ऐसा है जब हम एक test mass body को infinity से उठाकर दूसरी body के gravitational field में place करते है तो test mass body के उपर लगने वाला जो force होता है यदि उस force में M naught से divide कर दें तो जो ratio हमें मिलता है उसे बोला जाता है gravitational field intensity क्या बोलते हैं बच्चो gravitational field intensity अब हम बात करेंगे इसकी SI unit के लिए तो आपको एक छोटी सी बात पता है इस gravitational field intensity की जो SI unit होगी वो वही होगी जो इस ratio की होगी तो क्योंकि हमें ये पता है कि जो force है क्या है force की SI unit होती है Newton और M naught है एक mass और इस mass की जो unit होगी वो होगी kg तो gravitational field intensity की जो SI unit होगी क्या होगी बटा वो होगी Newton पर kg तो मैंने इस बात को यहाँ पर लिखा कि जो इसकी SI unit होगी वो Newton पर kg होगी दूसरी बात ये क्योंकि हमें बेटा ये भी पता है कि जो force है वो एक vector quantity है और M naught बोले तो mass एक scalar quantity है अब आप ये भी जानते हो कि यदि हमें एक vector quantity में gravitational field intensity है ये एक vector quantity होती है बच्चो कैसी quantity होती है vector quantity तो मैं इस बात को लिखता हूँ कि it is a vector quantity it is a vector quantity चलिए बच्चो बात करेंगे पहले अब कुछ basic points की जैसा कि मैंने आपसे last lecture में डिसकस किया था Newton's law of gravitation माग लिजिए हमारे पास में दो body है जिन में से एक का मास है M1 और दूसरी body का मास है M2 जब हम इन दोनों bodies को एक दूसरे से small r distance पर separate करके रखते हैं तो इनके बीच में एक gravitational force act करता है जिसे calculate करने का formula होता है F equals to capital G M1 M2 divided by R square divided by R square तो बच्चो अब आपका next topic है gravitational field intensity at any point due to our body कोई भी body किसी भी point पर कितनी gravitational field intensity create करती है उसके लिए अब हमें एक derivation करना है तो देखेंगे बड़े ही दिहान से मान लीजिए कि यह है मेरे पास में एक body जिसका अपना mass है capital M कितना है बेटा जी capital M अब इस body का यहाँ पर अपना एक certain gravitational field भी होगा तो मैंने क्या काम किया इस body के gravitational field में एक point mark कर लिया जिसे नाम दे रहा हूँ P और यह point भी इस body के center से small r distance पर mark किया गया है और इस point P की खास बात यह है कि हमें इस point P पर body की वजह से लगने वाली gravitational field intensity की value को find करना है तो यदि आप इस body की वजह से point P पर gravitational field intensity find करना चाहते हो तो जैसा कि मैंने अभी explain किया था तो उसके लिए हमें यहाँ पर एक test mass body को test mass body को infinity से उठा कर पहले कहा रखना पड़ेगा बेटा point P पर तो होगा ऐसा जब इस test mass body को हम infinity से उठा कर point P पर यहाँ place करेंगे तो यह पहले वाली body तुरंट इसके उपर एक gravitational force लगा कर अपनी तरफ क्या करेगी attract तो पहले मैं लिखना चाहता हूँ कि जब मैं test mass body को infinity से उठा कर point P पर रखूँगा तो इसके उपर लगने वाला gravitational force कितना होगा तो मैंने इस बात को लिखा कि gravitational force acting on M not acting on M not at कौन से point पर बेटा P पर add point P जो ये हमारी test mass body है M not उसके उपर point P पर पहुंचते ही कितना force लगेगा मैं वो लिखना चाहता हूँ तो आपको पता है इस formula के basis पर जो यहां force लगेगा वो मैंने F equals to पहले आता है capital G तो हम लिखेंगे capital G फिर आता है पहली body का mass M1 और यहां पर पहली body का mass है capital M तो यह होगा G capital M फिर होता है दूसरी body का mass और यहां पर दूसरी body का mass कितना है M not तो बन जाएगा यह M not और divide में होगा कितना R square तो जब यह test mass body infinity से उठाकर point P पर place की जाएगी तो इस body के उपर लगने वाला जो force है वो बच्चो इतना होगा लेकिन हमें find करना है point P पर gravitational field intensity क्या find करना है मेटा gravitational field intensity तो मैंने लिखा therefore जो gravitational field intensity होगी field intensity होगी कौन से point पर add point कौन सा P तो gravitational field intensity का जो formula होता है वो आपने पढ़ा था अभी I equals to F upon M naught F upon M naught तो F हम calculate कर चुके हैं यहाँ पर तो F की value को उठाओ और यहाँ पर put कर दो तो मैंने लिखा बेटा कि मानलो यह है equation first तो मैंने लिखा यहाँ पर using first पहली equation का use करो तो यह जो चीज़ बनेगी यह I equals to बन जाएगा I equals to कितना बनेगा F और F की जगए हमें क्या put करना है G M M naught divide by R square और upon में आएगा बेटा कितना यह M naught जब यहाँ पर इस M naught से divide कर देंगे तो इस M naught से M naught cancel होगा तो जो gravitational field intensity का formula निकल कर आएगा वो I equals to हो जाएगा G M upon कितना R square G M upon R square तो कोई भी body किसी भी point पर जो gravitational field intensity create करती है ना बच्चो उसे हम इस formula के basis पर find करेंगे लेकिन अब बड़े कमाल की बात होगी यह बात सुनने वाली होगी ध्यान से सुनना है देखो होता है ऐसा है बड़े ध्यान से सुनना है क्योंकि मैंने बताया था कि जो gravitational field intensity है वो एक vector quantity होती है कैसी quantity होती है बटा vector quantity होती है तो इसकी अपनी certain direction भी होगी certain अपनी direction भी होगी तो कोई भी body यह बहुत important point है जो बता रहा हूँ मान लो यह है हमारे पास body जिसका mass है अपना कितना capital M जब हम इस capital M mass की body से R distance पर एक point P mark करते हैं तो इस point पर जो gravitational field intensity मिलेगी वो उसका magnitude तो हम इस formula से find कर लेगे बात आते है direction की किस चीज़ की direction की तो कोई भी body किसी भी point पर जो gravitational field intensity करती है न उसकी direction जो होती है वो body के center की तरफ होती है towards the center of body होती है बेटा तो यह हो जाएगी gravitational field intensity की direction इस तरीके से हाँ तो बच्चो अब हमारा next topic है gravitational potential बहुत ही important topic है दिहान से सुनेंगे बच्चों फिर से मैंने माना कि यह है मेरे पास में एक body जिसका अपना mass है capital M जैसा कि आप सभी जानते हो कि हर एक body के चारो तरफ उसका अपना certain gravitational field होता है तो मैंने माना कि यह है इस body का अपना gravitational field अब मैंने माना कि इस body के gravitational field से बहुत ज़्यादा distance पर लगबग infinity पर यहां रखी है test mass body test mass body अब मैंने क्या काम किया इस test mass body को infinity से उठाया और उठा करके पहली body के gravitational field में यहां लाकर के place किया तो होगा ऐसा जब हम इस test mass body को infinity से उठा कर पहली body के gravitational field में place करेंगे तो हमें कुछ work भी करना पड़ेगा तो जब हम इस test mass body को infinity से उठा कर इस body के gravitational field में place करते हैं तो हमें जितना भी work करना पड़ता है यदि उस किये गए work done में m naught से ही divide कर दें तो जो ratio आता है ना वेटा उसे बोला जाता है gravitational potential क्या बोलते हैं gravitational potential अब क्योंकि work done भी एक scalar quantity है और m naught ये mass होता है ये भी एक scalar quantity है तो scalar quantity से scalar quantity में divide करने पर answer भी scalar quantity मिलेगा तो ये जो gravitational potential है ये होती है बेटा एक scalar quantity कैसी quantity होती है scalar quantity अब बात करेंगे हम इसकी SI unit के लिए SI unit के लिए तो आपको पता है work done की SI unit होती है joule क्या होती है बेटा joule और m naught एक mass है जिसकी SI unit होती है kg तो joule पर kg होती है इसकी SI unit हाँ तो बच्चो अब हम बात करेंगे derivation for gravitational potential के लिए मतलब कोई भी एक body किसी particular point पर कितना gravitational potential create करती है उसे calculate करने के लिए अब हम यहाँ पर derivation करेंगे तो मैं पहले आप से बात करूँगा कुछ उन basic points की जो इस derivation में हमें use करने है जरा दिहान से देखिए बच्चो मान लीजे कि यह हमारे पास में body है और इस body के उपर मैंने बच्चो F force apply किया इस direction में अब इस force की वजह से इस body ने इस direction में displacement किया मान लो कितना displacement किया S vector अब body के उपर force कुछ मैंने इस तरीके से लगाया कि force और displacement के बीच में बनने वाला जो angle है वो है theta तो इस condition में body के उपर हमने कुछ work भी किया होगा यदि वो work done आपको fine करना हो तो work done का formula होता है F S cos theta F S cos theta अब यहाँ पर F होता है applied force, S होता है displacement और theta होता है force और displacement के बीच का angle next आपने एक छोटा सा topic पढ़ा होगा बैटा integration आप सभी जानते हैं कि हम integration या differentiation केवल उनहीं terms का करते हैं जो vary करती है और vary हमेशा वही करती है जो किस के साथ लिख्यों होती है D के साथ जैसे आपने एक छोटा सा topic पढ़ा होगा बैटा कि जो integration of D X होता है D X का integration होता है X कितना होता है X आपने एक formula ये भी पढ़ा होगा यदि integration का sign X to the power N और साथ में आजाए D X तो इसके लिए जो integration होता है वो होता है X to the power N प्लस 1 डिवाइड बाई N प्लस कितना 1 अब ज़रा दिहान से देखेंगे बात करेंगे derivation के लिए तो बच्चों मैंने ये माना कि ये है मेरे पास में एक body जिसका अपना mass है capital M अब इस body का चारो तरफ अपना कुछ gravitational field भी होगा तो मैंने क्या काम किया इस body के gravitational field में यहाँ पर एक point mark कर लिया जिसे नाम दिया P और ये point P कुछ इस तरीके से mark किया गया कि body के center से point P तक का जो distance है वो है small r क्योंकि अब मुझे इस point P पर gravitational potential की value find करनी है तो आप यदि यहाँ पर gravitational potential find करना चाहते हो तो इसके लिए हमें बैटा इस body के center से बहुत ज़्यादा distance पर लगभग infinity पर एक test mass body place करनी पड़ेगी तो मैंने माना कि अब मेरे पास में यह test mass body है जो की infinity पर रखी हुई है तो पहले हमें करना क्या होगा इस test mass body को infinity से उठा कर point P पर place करना होगा और ऐसा करने में हमने कितना work किया पहले उसकी हमें requirement होगी तो अब हमारा पहला मकसद बनता है कि इस body को infinity से उठा कर P तक ले जाने में हमने कितना work किया तो दिहां से देखेंगे बच्चो इसका एक तरीका ये भी हो सकता है हमें total work done यहां से यहां के लिए चाहिए बोले तो infinity to P चाहिए तो पहले आप क्या करेंगे बीच के किसी छोटे से पार्ट का work done find कर लीजिए और उसका कर दीजिए integration तो हमें total work done मिलेगा तो मैंने आपसे बच्चो एक छोटी सी बात कही जब हम इस body को test mass body को infinity से उठा कर P की तरफ लेकर चलेंगे तो बीच के किसी time instant पर मान लीजिए हम body को लेकर यहाँ पर पहुँचे थे और यह जो point है इसे मैंने नाम दिया है A क्या नाम दिया है बटा A अब यह जो point A है आप roughly लेट कर लीजिए कि इस body के center से small x distance पर है कितने distance पर है बच्चो small x distance पर है तो condition क्या होगी एक body यह रही दूसरी यह रही जिसका mass है M0 और दौनों के बीच के center का distance भी आपको पता है तो यह पहले वाली body इस test mass body के उपर एक gravitational force लगा कर अपनी तरफ क्या करेगी attract तो पहले मैं उस force को लिखना चाहता हूँ तो मैंने इस बात को लिखा कि gravitational force gravitational force acting on M0 acting on कितना बेटा M0 at कौन से point पर P point पर P नि सॉरी A point पर जब यह वाली body M0 mass की body यहां से उठाकर point A पर लाकर रखी तो इस वाली body ने कितना gravitational force लगाया मुझे वो gravitational force find करना है जहां से देखेंगे तो formula के according जो force यहां पर apply होगा वो F equals to capital G फिर आएगा पहली body का mass जो की कितना है बेटा capital M दूसरी body का mass कितना है M0 और divide में आएगा distance का square वहाँ पर distance R है और यहाँ पर वो distance हमने कितना लिया है X तो divide में हो जाएगा X square तो जब इस test mass body को हम point A पर place करेंगे तो उस पर लगने वाला force बच्चो इतना होगा अब क्योंकि आपको यहां पर एक बात यह भी पता है दिहां तो सुनेंगे जरा जब यह M0 mass की body point A पर हमने place की तो इस body ने इस पर इतना gravitational force लगा कर attract किया तो body पर लगने वाला force आपको पता है तो इतने force की वजह से हम इस test mass body को एक बहुत ही small displacement provide कर रहे है तो मैंने क्या काम किया इस test mass body को अब यहां पर small displacement dx दिया कितना displacement कराया बचा dx तो अब यह M0 mass की body point A से चल कर कहां पहुच गई B पर तो इतना छोटा सा displacement dx कराने में आपको कितना work करना पड़ा पहले आप वो work find कर लीजिए अब आप यहां पर एक बात और भी देखेंगे कि यह जो body है इस body M0 को जिसका mass M0 है इस body को मैंने जो displacement दिया dx वो इसी direction में है displacement हो गए बड़ा इस direction में और force भी इसी direction में लगा हुआ है F vector तो दोनो vectors के बीच का यहां पर angle जो बनेगा theta वो कितने degree होगा 0 degree तो अब हम लिखेंगे work done in giving displacement कितना बच्चो work done in giving displacement dx कितना displacement dx जब इस body को dx displacement दिया तो हमें work कितना करना पड़ा अब work done का formula होता है w लेकिन जब हम small की बात करेंगे small work done लिखेंगे तो यह w dw में convert करके लिखा जाता है तो वो हो जाएगा dw equals to पहले आता है force F अब यहाँ पर force F ही लगा है क्योंकि F साथ में आएगा displacement dx फिर लिखेंगे cos theta तो cos और theta कितने degree है यहाँ पर 0 degree तो यहाँ पर अब आप F की value पुट कर दीजिए तो F की जो value यहाँ पर मिलेगी वो capital G M, M not और divide में कितना होगा बच्चों x square और साथ में आजाएगा displacement dx और cos 0 होगा 1 तो मेरे कहने का मतलब यह हुआ कि इस test mass body को जिसका mass M not है A से B तक ले जाने में मुझे इतना work करना पड़ेगा मुझे इतना work करना पड़ेगा लेकिन हमारी requirement है infinity से point P तक का total work done find करना तो मैं इस बात को लिखता हूँ बच्चों कि यदि मुझे लिखना होता total work done total work done कहां से कहां के लिए बच्चों infinity to कहां point P तक के लिए तो total work done के लिए जो छोटे से part का work done आया है उसका करेंगे हम integration तो total work done जो हमें मिलेगा वो हो जाएगा w equals to integration of small part का work done और small part का work done है वो है g m m not और divide में कितना है बच्चों x square और 7 में कितना है d x अब आप एक बाद जरा ध्यांचा सुनेंगे हम integration या differentiation करते हैं उसी चीज़ का जो करती है vary और यहाँ पर vary वही करती है जो d के साथ है d के साथ में x बोले तो displacement अब जरा ध्यांचा सुनेंगे बच्चों इस point को infinity कहा जाएगा इस body के respect में जहाँ से हम चले हैं वो point इस body के respect में कहाँ पर है infinity पर तो हमारी जो initial limit हो गई चलने की वो गई infinity फिर हम इस body को ले जाकर रुकेंगे कहाँ पर बच्चों point P पर तो अब point P इसी body के respect में कितने distance पर है r तो हमारी जो upper limit होगी वो हो जाएगी r कितनी होगी r अब इस में से जो part constant है उसे integration के बहार लिख दो तो यहां से जो चीज बहार आएगी वो बन जाएगी w equals to w equals to capital G constant है m भी constant है m not b constant है तो यह चीज तो आगई बहार अब integration करेंगे हम 1 by x square का 1 by x square का तो 1 by x square को मैं लिख सकता हूँ x की power minus 2 और यह हो जाएगा साथ में dx अब यह limit infinity यहां पर आचुकी है और r बेटा यहां edge is रहेगा ही रहेगा अब आप देखें यह वाला जो integration का rule है यह इससे match करता है यहां पर x की power minus 2 है और यहां पर कितना है n तो हम इसे और भी लिख सकते हैं बच्चो w equals to capital G m, m not तो आएगा ही आएगा और जब इसका integration करेंगे तो इसका जो integration होगा वो कितना होगा बच्चो वो होगा x to the power minus 2 plus 1 और divide में होगा minus 2 plus कितना 1 आप इसकी जो limit होगी वो infinity to r है और limit को आप as it is यहीं पर रहने दीजिए ऐसे अब आप एक काम और भी कर सकते हैं अब यह जो term यहाँ पर बच्ची है x to the power minus 2 plus 1 इतना होगा अब हम करेंगे क्या यहाँ पर यह जो term लिखी हुई है यह जो term लिखी हुई है इसे थोड़ा सा इस तरीके से भी लिख सकते हैं कि w equals to capital G m, m not m, m not अब यह हो जाएगा x to the power minus 1 x to the power कितना होगा minus 1 और divide में आएगा बेटा minus 1 और इसकी जो limits होगी वो infinity to r as it is रहेंगी infinity to r रहेंगी as it is तो होगा यह अब आप यहां से जो minus 1 है उसे तो बहार ले आओ तो बन जाएगा minus g m, m not और x to the power minus 1 को लिखा जा सकता है 1 by x और limit हो जाएगी infinity to कितना बच्चो r infinity to r अब इसमें क्योंकि जो variable था वो x है तो पहले x को हटा कर उसकी जगा पर हम लिखेंगे upper limit क्या लिखेंगे upper limit तो इसे हम और भी लिख सकते है minus का g m, m not जब इसे हटा कर पहले upper limit लिखोगे तो यह हो जाएगा 1 by x sorry 1 by r minus अब लिखेंगे बैटा इसे हटा कर lower limit तो यह हो जाएगा 1 by कितना infinity और आप सभी जानते हो कि 1 by infinity जो होता है उसकी value होती है 0 1 by infinity की value कितनी होती है बच्चो 0 तो यहां से जो total work done हमारे लिए निकल करके आया वो minus का g m, m not और divide में आया है कितना r इसका मतलब यह हुआ कि जब हम इस test mass body को infinity से उठा कर point p पर place करेंगे तो ऐसा करने में जो हमें total work done करना पड़ेगा न बच्चो वो इतना होगा बटा बड़े ध्यान से देखे इदर निगाओं को भटकाना नहीं है बिल्कुल सामने देखेंगे देखे इदर हाँ अब हमारे पास में total work done आ गया है लेकिन हमारा मक्सद है ग्रेविटेशनल पुटेंशल फाइड गरना तो जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि जो ग्रेविटेशनल पुटेंशل होगा इं क़्रेविटेशनल पूटेंशल होगा कौन से पाइड प्शो पी पॉइड पर उसके लिए आपको formula बताए गया था V equals to W upon कितना M not तो W तो मैंने find कर लिया यह रहा उपर इस W को उठा कर यहां put कर दो तो V का जो formula बनेगा वो बनेगा minus का G M not divide by कितना R और उसके भी divide में जाएगा कितना M not कितना जाएगा M not अब इस M not से यह M not तो होगा cancel तो V का जो finally formula बचेगा वो बचेगा कितना minus का G M और अब divide by कितना होगा R तो कोई भी body R distance पर mark किये गए point पर जो gravitational potential create करती है ना बच्चों उसे find करने के लिए हम हमेशा यह formula use करेंगे यह formula use करेंगे यह जो तो करेंगे यह जो तो करेंगे